हेलो जी, वेलकम टू वीक फोर। बहुत ही बढ़िया चल रहा है यार, सेकंड लास्ट वीक पर आ गए हो आप लोग। बहुत सारी चीज़ें अभी तक कवर हो चुकी हैं, बस कुछ चीज़ें बची हैं, जल्दी जल्दी से रैप अप करेंगे। फिफ्थ वीक फटाफट ख़त्म करेंगे और आपकी बहुत अच्छी सी DSA की प्रिपरेशन हो जाएगी, है ना। चलो तो सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। हाँ जी, तो अपने क्वेश्चन नंबर 57 से स्टार्ट करते हैं। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 57 क्या है। क्वेश्चन है letter combinations of a phone number. देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है given a string containing digits from two to nine. आपको एक स्ट्रिंग दी जाएगी जिसमें कुछ डिजिट्स दी जाएंगी, कहाँ से, टू से लेकर नाइन तक। माइंड यू स्ट्रिंग दी जा रही है तो जो डिजिट्स हैं वो कैरेक्टर रिप्रेजेंट कर रही हैं, नंबर नहीं, इंटीजर नहीं। हमको उनको इंटीजर में कन्वर्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी, समझेंगे कैसे पड़ेगी, क्या ज़रूरत पड़ेगी। Return all possible letter combinations that the number could represent and you can return the answer in any order. किसी भी ऑर्डर में आप आंसर रिटर्न करो, कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं है। अब mapping of digits to letters, just like on the telephone buttons, जो पहले कीपैड वाले फ़ोन आते थे ना, उसमें हम दबा के चेंज करते थे। टू को तीन बार दबाया तो सी आ गया, सिक्स को दो बार दबाया तो एन आ गया, इस तरीके से। तो mapping of digits to letters just like on the telephone buttons is given below, आपको फोटो में दिया हुआ है। Note that one does not map to any letters, one किसी लेटर को मैप नहीं करता है, किसी भी लेटर को मैप नहीं करता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और हमें वन दिया भी नहीं जाएगा तो हमें उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमको टू से लेकर नाइन तक दिया जाएगा। एग्जाम्पल दिया हुआ है, अगर आपको टू थ्री दिया जाए तो टू थ्री से क्या क्या बन सकता है, ए और डी बन सकता है, ए ई बन सकता है, ए एफ बन सकता है, फिर B D B E B F बन सकता है, सी डी सी ई और सी एफ बन सकता है। यही सब चीज़ें आपको दी हुई हैं। एक बंदे को उठाओ और बाकी तीनों से एक एक बार ऐड कर दो, एक एक बार कितनी बार ऐड कर दो, जब तक जितने नंबर ऑफ डिजिट्स हैं उतने कॉम्बिनेशंस बन सकते हैं। मतलब टू और थ्री को यूज़ करके मैं ए डी प्रिंट कर सकता हूँ, ए ई प्रिंट कर सकता हूँ, ए एफ प्रिंट कर सकता हूँ, इस तरीके से काम चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। backtracking का इस्तेमाल करेंगे हम इसमें। हमको रिटर्न क्या करना है, वेक्टर ऑफ स्ट्रिंग्स। तो हमको बेसिकली एक टू डी कैरेक्टर वेक्टर समझ लो या वेक्टर ऑफ स्ट्रिंग समझ लो, उसमें एक वेक्टर है जिसमें बहुत सारी स्ट्रिंग डली होंगी, ऐसा एक वेक्टर हमको रिटर्न करना है। ये बात हमको समझ आ गई, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले काम करते हैं हम, इन जो हमारे पास ये A B C D E F ये सब बना हुआ है ना, इसी को बना लेते हैं पहले एक बार, एक कोई टेबल सी बना के स्टोर कर लेते हैं। तो स्ट्रिंग की हमने एक टेबल बना ली और इस टेबल में कितने लोग हैं हमारे पास, टेन। टेन लोग क्यों हैं, क्योंकि इंडेक्स ज़ीरो से लेकर नाइन तक होता है, हमें नाइन डिजिट भी मैप करनी है, तो हमने टेन साइज़ की टेबल बना ली। ठीक है, तो देखते हैं टेबल में क्या पड़ा हुआ है। टेबल की ज़ीरो पोजीशन पे हमने कुछ नहीं डाला, हमने डाली एक स्पेस बस। ठीक है, हमने वन पोजीशन पे कुछ नहीं, कुछ कैरेक्टर्स डाल दिए, हमें ज़रूरत नहीं पड़नी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। डॉलर डाल दिए, कुछ भी डाल दिए, कैरेक्टर्स डाल दिए कुछ, इसकी ज़रूरत हमें पड़ेगी नहीं क्योंकि टू से लेकर नाइन तक की डिजिट दी जाएंगी। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आगे चलते हैं। तो टू में क्या दिया हुआ है हमें, ए बी सी।
थ्री दबाएँ तो क्या चीज़ें आ सकती हैं, डी ई एफ आ सकता है। फोर दबाएँ तो क्या चीज़ें आ सकती हैं हमारे पास, जी एच और आई आ सकता है, ठीक है। फाइव दबाएँ तो जे के एल आ सकता है। सिक्स दबाएँ तो एम एन ओ आ सकता है। सेवन दबाएँ तो सेवन दबाएँ तो क्या आ सकता है, पी क्यू आर एस, ठीक है। ध्यान रखना यहाँ पे चार कैरेक्टर्स हैं, हर बार तीन नहीं चल रहे, ठीक है जी। एट दबाएँ तो क्या आ सकता है, टी यू वी, और नाइन दबाएँ तो क्या आ सकता है, last element W X Y Z, ठीक है। टेन तो इसमें इंडेक्स होगा ही नहीं। तो हमारी स्ट्रिंग ये है जो टेन साइज़ की बन रही है, ठीक है। इसमें ज़ीरो से लेकर नाइन तक इंडेक्स हैं, हमें टू से लेकर नाइन तक डिजिट यूज़ करनी है, तो हमने हर इंडेक्स पे वो बंदा रख दिया कि उस डिजिट को दबाने से हमारे को क्या काम मिलेगा। इतनी बात हमें समझ आ गई। इसके बाद हमें रिटर्न क्या करना है, वेक्टर ऑफ स्ट्रिंग। तो एक वेक्टर ऑफ स्ट्रिंग भी बना लेते हैं, वेक्टर ऑफ स्ट्रिंग, इसका नाम रख देते हैं आंसर, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ तक सब सॉर्टेड है। इसके बाद हम कहते हैं हमें दी हुई है एक डिजिट्स की स्ट्रिंग, तो अगर डिजिट्स हमें कुछ दी ही नहीं हुई, अगर हमें कुछ डिजिट्स दी नहीं हुई, तो अगर if digits dot length equals to equals to zero, तो हम रिटर्न कर दें खाली वेक्टर, खाली वेक्टर रिटर्न कर दें कि हमें जब कुछ दिया ही नहीं हुआ तो खाली वेक्टर ही जाएगा वापसी, ठीक है ना। और एक हम क्या करते हैं, फंक्शन बनाते हैं, ठीक है। इस फंक्शन में क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी अभी समझेंगे। ये फंक्शन हमें हमारी आंसर की वेक्टर को अपडेट करके दे देगा। इतनी बात हमें समझ आ गई। ज़रूरत किस किस चीज़ की पड़ेगी, एक तो हमें ये टेबल भेजनी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि इसी में से स्कैन करा जाएगा, तो ये टेबल भेजनी पड़ेगी। दूसरा हमें आंसर की वेक्टर भी भेजनी पड़ेगी। तीसरा हमें डिजिट्स भेजनी पड़ेंगी कि कौन सी डिजिट्स हमको यूज़ करनी है। चौथा, हम इस समय किस डिजिट से शुरू कर रहे हैं, तो हमें सीक्वेंस में चलना है, तो हम जीरोथ इंडेक्स से शुरू कर रहे हैं डिजिट की, तो जीरोथ इंडेक्स भेज दिए, क्योंकि रिकर्सिव फंक्शन बनाएंगे तो हमें इंडेक्स की ज़रूरत पड़ेगी। और हमने एक खाली स्ट्रिंग भेज दी। ये खाली स्ट्रिंग हमें अभी क्या काम आएगी मैं अभी समझाता हूँ। तो ये खाली स्ट्रिंग बेसिकली हमको बेस केस में आंसर में पुश करने में काम आएगी। तो अभी हमने एक खाली स्ट्रिंग भेज दी, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब फंक्शन बनाते हैं। फंक्शन का नाम क्या रखेंगे हम, फंक्शन का नाम हमें रखेंगे सॉल्यूशन, क्योंकि हमने सॉल्यूशन नाम का फंक्शन बनाया है। और हम उससे रिटर्न में कुछ नहीं चाह रहे हैं क्योंकि हमने सिंपल कॉल किया है, तो हम वॉइड सॉल्यूशन नाम रख देते हैं, ठीक है जी। इतना काम हमें समझ आ गया। इसके बाद रिसीव क्या क्या करना है, स्ट्रिंग टेबल का array और vector of string answer by reference लेंगे हम, ठीक है। और किस चीज़ की ज़रूरत है, हमने स्ट्रिंग डिजिट्स मंगाई हैं अपने पास और <clears throat> index मंगाया है, इंट इंडेक्स, I N D, ठीक है। और हमने एक स्ट्रिंग और मंगाई है जो हमें सॉल्व करने में हेल्प करेगी, इसका नाम सॉल्व क्यों हम हेल्पर रख लेते हैं, ठीक है। ये हमें सॉल्व करने में हेल्प करेगा, ठीक है। ये हमारा फंक्शन बन के तैयार हो गया। काम कराते हैं फंक्शन से। सबसे पहला काम क्या है, हमारे पास जो डिजिट आई है ना उसको हमें नंबर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि जो हमारी स्ट्रिंग टेबल है इसका हर एक इंडेक्स जो है, हमने उस इंडेक्स पे कुछ लोगों को मैप किया है और वो इंडेक्स क्या होगा, इंटीजर होता है हमेशा। तो हमारे पास जो स्ट्रिंग आई है इसमें जो डिजिट है, तो अभी करंट डिजिट हम यूज़ कर रहे हैं उसको नंबर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये बात हम लोगों को समझ आ गई। तो हम तो हम एक इंट नम बनाते हैं और उसको क्या असाइन करते हैं, डिजिट्स जो हमारे पास आई हैं ऑफ इंडेक्स, यानी कि करंट बंदा, इसमें से माइनस ज़ीरो कैरेक्टर कर देते हैं, ठीक है। ज़ीरो कैरेक्टर माइनस करने से क्या होगा, एस्काई वैल्यू जो भी इस डिजिट की होगी उसमें से ज़ीरो की एस्काई वैल्यू माइनस हो जाएगी, तो उस डिजिट की एक्चुअल वैल्यू हमारे पास इंटीजर वाली वैल्यू आ जाएगी इससे, ठीक है। इतनी बात हमें समझ आ गई। इसके बाद हम एक स्ट्रिंग बना लेते हैं कि करंट क्या चल रहा है, मतलब अगर वन चल रहा है तो वन एथ स्ट्रिंग, टू चल रहा है तो टू एथ स्ट्रिंग, इसमें से टेबल में से, ठीक है। तो हम स्ट्रिंग बनाते हैं और किसमें से चूज़ करते हैं, टेबल में से। क्या चूज़ करते हैं, कौन सा नंबर हमने चुना है, कौन सा नंबर हमने चुना है जो करंट इंडेक्स के हिसाब से। तो इस टेबल में से मेरे पास वो स्ट्रिंग निकल के आ जाएगी। मान लो ए बी सी आ गई, अगर टू आया तो, तो वो ए बी सी स्ट्रिंग कहाँ निकल के आ गई, करंट में। अब हमको पहले ए चुनना है और बाकी की डिजिट आइटरेट करनी है, फिर ए को हटा देना है और बी चुनना है, फिर बाकी की सारी डिजिट आइटरेट करनी है, फिर बी को भी हटा देना है, सिर्फ सी चुनना है और बाकी की सारी डिजिट आइटरेट करनी है। मुझे ये नहीं करना कि ए बी सी एक साथ आए, देखो कहीं भी नहीं है, कहीं भी नहीं है। ए है और ए नहीं है तो बी है, और फिर बी नहीं है तो सी है, यही काम हुआ है ना। तो ऐसा ही कुछ काम करते हैं हम, ठीक है। मैंने कहा for int I is equals to zero, I less than current dot size, जितने भी हमारे पास जो भी स्ट्रिंग आए, क्योंकि थ्री साइज़ की होगी तो तीन बार चले, चार साइज़ की होगी तो चार बार चले, ठीक है। तो करंट डॉट साइज़ जो भी करंट मेरी स्ट्रिंग बनी है, आई प्लस प्लस, ठीक है। काम क्या करना है, सबसे पहले करंट बंदे को गिन लें सॉल्यूशन में, करंट बंदे को गिन लेते हैं सॉल्यूशन में। तो solution dot push back current of I, A को गिन लिया हमने सॉल्यूशन में। उसके बाद हमने भेजी रिकर्सिव कॉल कि हमने ए को गिन लिया है, तुम आगे वाली डिजिट्स का अगर तुम्हें लगता है तो भैया ऐड कर दो, तुम्हें अगर आगे वाली डिजिट्स का लगता है तो भैया ऐड कर दो। तो सॉल्यूशन पे हमने कॉल भेजी, हमने इसमें भेजा टेबल, आंसर वही जो चीज़ें हमें भेजनी होती हैं, डिजिट्स और इंडेक्स प्लस वन, अगला आदमी, अगला आदमी, ठीक है। और हमने भेजा अपना हेल्पर, ठीक है। सॉल लिख दिया मैंने गलती से, हेल्पर लिखेंगे हम यहाँ पे। हमने हेल्पर भेज दिया कि हमने हेल्पर में एक बंदा डाल दिया, बाकी आगे तुम्हें जो डालना है डाल दो, ठीक है। जब वो डाल डूल के वापस आएगा, सब कर करा के अपना काम, जो काम करेगा वो तो हमने देख लिया है, पर कर करा के जब काम वापस आएगा तो हमें क्या करना है, ए को हटा देना है क्योंकि बी को डालना है। तो helper dot pop back, A को हटा दिया। फिर जब अगली आइट्रेशन चलेगी तो I one हो जाएगा और जाएगा कौन, बी, सेकंड वाला बंदा। फिर वो जाएगा, फिर उसके साथ आगे पूरा आइटरेट करके आएगा, फिर बी हटा दिया जाएगा, फिर सी के साथ जाएगा, आइटरेट करके आएगा और सी हटा दिया जाएगा। लेकिन ये आगे जाके रुकेगा कब? recursion में तो बेस केस भी ज़रूरी है, तो रुकेगा कब? रुकेगा तब जब जो मेरा इंडेक्स है वो greater than equal to digits dot size हो जाए, डिजिट्स डॉट लेंथ हो जाए। बेसिकली डिजिट हमारे पास स्ट्रिंग है तो डिजिट्स डॉट लेंथ हो जाए। जब वो इसके बड़ा या इसके इक्वल हो जाए तो इक्वल भी हो जाएगा बेसिकली, तो भी हिट कर जाएगा, पर हमने कंडीशन सेफ साइड डालने के लिए डाल दी कि अगर बड़ा हो जाए या इक्वल हो जाए तो ये रुक जाना चाहिए। रुक के करेगा क्या? रुक के ये करेगा कि हेल्पर में ना अभी तक हम एक एक बंदा डाल डाल के चेक कर रहे थे कि जितनी डिजिट्स हैं उतने बंदे डालते जाओ, चेक करते जाओ। अब जब मैं बेस केस हिट करूँगा तो अभी तक सारी डिजिट का एक कॉम्बिनेशन तो डल चुका होगा, और कहाँ डला होगा? हेल्पर में। तो मैं अपने आंसर में हेल्पर को पुश कर दूँ, मैं अपने आंसर में हेल्पर को पुश कर दूँ। आंसर में हेल्पर पुश करा तो बस मेरे पास एक आंसर तैयार हो गया, एक आंसर तैयार हो गया, रिटर्न कर दो। जब रिटर्न करके वो पिछले वाले फंक्शन में इस जगह वापस आएगा जहाँ से कॉल जाती है वहाँ वापस आता है ना, तो इस जगह जब वापस आएगा तो नेक्स्ट लाइन उसको क्या मिलेगी, हेल्पर डॉट पॉप बैक। आखिरी वाला बंदा बाहर निकाल लो, फिर पीछे जाएगा रिटर्न करके, फिर आखिरी बंदा बाहर निकाल लो, फिर पीछे जाएगा, आखिरी बंदा बाहर निकाल लो। आखिरी बंदा बाहर निकाल लेने के बाद अगली आइटरेशन चलेगी और अगला बंदा डाल दो इसमें, अगला बंदा डाल के देख लिया जी, उतना काम समझ आ गया। इस तरीके से एक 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 बंदा करके ये चलता जाएगा और इनपुट हो जाएगा किसमें, मेरी आंसर वाली वेक्टर ऑफ स्ट्रिंग में। ठीक है जी, इतनी बात हमें समझ आ गई। अब क्या करें, अब हम वापस इस फंक्शन में आते हैं। अच्छा, हमने आंसर रिटर्न कर दिया तो अब हमें कुछ करना ही नहीं है, हम रन करके देख लेते हैं एक बार ही बस। हो गया जी एक्सेप्ट, बहुत ही बढ़िया। सबमिट करके देख लेते हैं, सबमिट भी हो गया है ना, बहुत बढ़िया। हाँ जी, तो I hope आप लोगों को सॉल्यूशन समझ आ गया होगा। अगर सॉल्यूशन नहीं समझ आया है तो एक बारी वेबसाइट पे जाना, एडिटोरियल ज़रूर देख लेना। तब भी नहीं समझ आया तो वीडियो दोबारा देखना, डाउट्स पूछना, टेलीग्राम चैनल पे डाउट पूछना, और अगर अच्छे से सॉल्व हो गया हो तो LinkedIn पे पोस्ट ज़रूर कर देना, है ना। चलो, thank you very much, bye bye, all the best.